सभी साथियों को मेरा नमो बुद्धाय, जय भीम, जय मूलनिवासी। साथियों, आज का जो वीडियो है ये मैं उन obc भाइयों के लिए बना रहा हूँ जो अपने आप को हिंदू समझते हैं या bjp rss के प्रभाव में है और प्रभाव में होने के कारण अपने आप को हिंदू समझते हैं। इसमें मैं सबसे पहली बात ये कहना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश के जो स्वामी प्रसाद मौर्य जी है, उन्होंने कहा कि केदारनाथ और बद्रीनाथ यह पहले के बौद्ध मठ है। तो मैं इस मुद्दे पर उनसे कहा भी गया कि आप अपना स्टेटमेंट बदलिए, आप ये गलत कहा, वो हिंदुओं के मंदिर है वगैरह वगैरह। लेकिन उन्होंने कहा नहीं, मैं अपने स्टेटमेंट पे कायम हूँ। अब वो कायम हो ऐसा जब बोल रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि ठोस बात उनके पास में होगी, ठोस सबूत उनके पास में होंगे। जो दूसरे लोग हैं वो केवल दबाव डालने का काम कर रहे थे कि नहीं नहीं आपने गलत स्टेटमेंट दिया, लेकिन वो तो कह रहे कि मैं अपना स्टेटमेंट नहीं बदलूंगा। इसका मतलब ठोस सबूत उनके पास में है। और ठोस सबूत होने का मतलब ये है कि वो अकेला व्यक्ति है, अगर वो ऐसा बोल रहे हैं तो वो डर नहीं रहे हैं, तो कुछ ना कुछ सबूतों के आधार पर और उससे उनको कॉन्फिडेंस मिला होगा, हिम्मत मिली होगी कि अगर आप मेरे खिलाफ कुछ करते हैं तो मैं साबित कर दूंगा कि वो बोद्ध विहार है, बौद्ध मठ रहे हैं। तो ये जानकारी उनके पास होगी तभी तो अपनी बात पर अडिग है। और दूसरे तरफ जो अपने आप को हिंदू कहते हैं वो इस बात को काट नहीं पा रहे हैं कि वो बोद्ध विहार नहीं हिंदू मंदिर है, तो वो हिंदू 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 केवल इतना ही कह रहे हैं, सबूत सबूत के नाम पर कुछ नहीं है। तो जो obc के जो भाई है वो इस बात को समझे कि आखिर इस देश में चल क्या रहा है। दूसरी तरफ मद्रास हाई कोर्ट में एक मामला गया था, वहाँ पर मुनियप्पन मंदिर करके है और उस मुनियप्पन मंदिर में बहुत पूजा वगैरह ये सब होती थी। वहाँ पर भी अधिकांश SC ST OBC के लोग ही जाते मंदिर में दर्शन करने के लिए। ब्राह्मण तो पुजारी होता है, वो दर्शन करने का आ जाता है, वो तो खुद ही पुजारी होता है। तो SC ST OBC के लोग वहाँ भी जाते थे। तो मनियप्पन या मुनियप्पन करके वो मंदिर है, तो उस मंदिर के बारे में मद्रास हाई कोर्ट में एक व्यक्ति ने केस लगा दिया था कि ये मंदिर हिंदुओं का नहीं बल्कि ये बुद्ध की मूर्ति है, मनियप्पन की मूर्ति नहीं है, मुनियप्पन स्वामी की मूर्ति नहीं, ये बुद्ध की मूर्ति है। जब हाई कोर्ट में मामला गया तो हाई कोर्ट ने, चूँकि कोर्ट जो है वो तो सबूतों के आधार पर चलती है, तो हाई कोर्ट के जज ने आदेश दिया पुरातत्व विभाग को कि जाओ भाई पता करो कि मुनियप्पन मंदिर में आखिर किसकी मूर्ति है। जब पुरातत्व विभाग के अधिकारी वहाँ गए, उन्होंने पता किया, जानकारी हासिल की, तो उन्हें ये पता चला कि वो तो बुद्ध की मूर्ति है। तो जो था उन्होंने वो रिपोर्ट हाई कोर्ट के जज को सौंप दी। तब हाई कोर्ट के जज ने कहा कि उस मंदिर को या उस मूर्ति का जो है पुरातत्व विभाग संरक्षण करे और उस मंदिर के सामने बोर्ड लगाए कि ये बुद्ध की मूर्ति है, बुद्ध का स्थल है, और यहाँ पर कोई भी देवी देवताओं की पूजा अर्चना नहीं की जाएगी। एक ये बात है। दूसरा, गुजरात में जो मंदिर था उस मंदिर के बारे में भी पुरातत्व विभाग या ऐसी जानकारी मिली कि उसके नीचे 3 मंजिला बोद्ध विहार था। यानी जहाँ जहाँ ऐसे बड़े बड़े मंदिर है वो बोद्ध विहार निकल रहे हैं। तो जो obc के लोग हैं वो obc के लोग इस बात के ऊपर जरूर विचार करिए, कम से कम अपने आप से ही प्रश्न करिए कि आखिर ये जो दावा कर रहे हैं कि जो प्राचीन जिसे मंदिर कहा जाता है वो एक्चुअल में बोद्ध विहार है, बौद्ध राजाओं ने बनाए हुए विहार है या बौद्ध जनता के बनाए हुए बुद्ध विहार है, वहाँ बुद्ध की मूर्तियाँ है, उस बुद्ध की मूर्तियों के ऊपर लाल करके पोत दिया है और पोत के फिर देवता के नाम पर, किसी देवी के नाम पर उसको चलाया जा रहा है। बल्कि देवता के नाम पर भी जो चलाया जा रहा था तो ब्राह्मण इतने चालाक है कि उन्होंने बुद्ध का लिंग ही बदल दिया। वो बुद्ध मूर्ति बुद्ध की है, पुरुष लिंग है, और उसको देवी का बना दिया पोत पात के और उसके ऊपर वो चुनरी वगैरह चढ़ा के और फलानी देवी है, ढिकानी देवी ऐसा करके बताए। तो जो obc के जो लोग हैं, obc के भाई है या SC ST के भी जो लोग हैं जो अपने आप को हिंदू समझते हैं, उन्होंने ये प्रश्न खुद अपने आप से पूछना चाहिए। मैं नहीं कह रहा कि आप bjp को छोड़िए या rss को छोड़िए, लेकिन अपने आप से प्रश्न करना चाहिए कि एक पहली बात तो यह है कि वो लोग दावा कर रहे हैं कि ये बोद्ध विहार है। दूसरी बात, जो इसे मंदिर कह रहे हैं वो ठोक बजा के दावा नहीं कर पा रहे कि ये मंदिर है। जिनके पास शासन है, सत्ता है, सारा कुछ तंत्र उनके पास में है, लेकिन वो ये साबित नहीं कर पा रहे कि ये मंदिर है। और जिनके पास कुछ नहीं है वो ताल ठोक के बोल रहे हैं कि ये बोद्ध विहार है, डेली social media में चल रहा है। तो इससे जो bjp के साथ जुड़े, rss के साथ जुड़े SC ST OBC के लोग हैं, वो अपने आप से ये प्रश्न तो पूछे कि आखिर फिर इनके पास सारा तंत्र होने के बावजूद जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं। तार्किक जवाब देना चाहिए, सबूत पेश करने चाहिए, वो तो हो नहीं रहा है। तो फिर ऐसे में अगर हम मान लो हम अपने आप को हिंदू कहते हैं, हम अपने आप को bjp rss से जुड़े हुए हैं, तो फिर हमारे पास में स्वाभिमान कहाँ रहा, आत्मसम्मान कहाँ रहा?
वो तो बोद्ध विहार है, ये साबित हो गया। एक तो ये पहली बात है। दूसरी बात कि हम हजारों सालों से उस मंदिर में जा रहे हैं, हम वहाँ पर जो भी देवी देवता हो चाहे जिसको भी पूज रहे हैं, तो स्वाभाविक बात है कि हम जा रहे हैं तो हमारे पिताजी भी जा रहे होंगे, उनके पिताजी जा रहे होंगे, यानी कि हमारे पूर्वज जा रहे होंगे। तो हमारे पूर्वज जब जा रहे होंगे और वो एक्चुअल में बुद्ध विहार है, तो इसका मतलब हमारे जो बाप दादा थे, हमारे जो पूर्वज थे, वो बुद्ध को पूजने जाते थे। इसका तो यही मीनिंग निकला। जैसे जैसे आप पीछे जाओगे, क्योंकि आज हम अपन लोग अगर मंदिर में जा रहे हैं, वहाँ पूजा अर्चना कर रहे हैं, तो ये पूजा अर्चना केवल हम कर रहे हैं ऐसा नहीं ना, हमारे बाप दादा भी तो करते थे, हमारे पूर्वज भी तो जाते ही होंगे ना। अब वो 2000 साल पुराना मंदिर है, कोई 1500 साल पुराना है, कोई 1000 साल पुराना है, तो 1000 साल पहले क्या वहाँ लोग नहीं जाते थे? और जो लोग जाते थे उन्हीं में से किसी के हम संतान है, यानी हमारे पूर्वज उन्हीं पीछे पीछे जाएंगे तो उन्हीं में से कोई ना कोई निकलेगा ना। तो एक्चुअल में वो बुद्ध की पूजा अर्चना करने के लिए जाते थे, और जब उसका ब्राह्मणीकरण कर दिया तो अब आज हम लोग हिंदू के नाम पर जा रहे हैं। तो ओरिजिनली तो हमारे पूर्वज बुद्ध की पूजा करने के लिए उस मंदिर में जाते थे। ब्राह्मणों ने कब्जा करके उसके ऊपर लिपापोती की, उनको अलग अलग कपड़े पहनाए, किसी को चुनरी पहनाए, किसी को धोती पहनाए, किसी को कुछ किया, और फिर उसको अलग किसी देवी देवता का नाम दिया जिसका कोई हिस्ट्री नहीं है। बुद्ध की हिस्ट्री है, लेकिन किसी भी देवी देवता को उठा के देखो तो उसकी कोई हिस्ट्री नहीं है, केवल कथा है, कहानियां है। तो इससे मैं उन SC ST OBC के भाइयों को कहना चाहता हूँ कि अपने आप से वो प्रश्न करें, इसके ऊपर अपने आप से ही विचार करें कि आखिर हमने कौन सा रास्ता अपनाना चाहिए। ये एक बात मैं आपको बताना चाहता था। तीसरी बात ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप bjp में है, RSS में है और आपका अपना कोई स्वार्थ उससे सिद्ध हो रहा है, लाभ सिद्ध हो रहा है, तो आप अपना लाभ कर लीजिए, कोई उसमें दिक्कत नहीं है। उनकी चापलूसी करना है, bjp के नेताओं की फलाना ढिकाना, उनकी चापलूसी कर रही है, कर रहे, अपना काम निकाल रहे, निकाल लीजिए, उसमें कोई बुराई नहीं है। अपना काम निकालने के लिए अगर व्यक्ति अपने दुख से निकलने के लिए अगर उसे वो रास्ता समझ में आता है तो निकाल लीजिए, अपने काम निकाल लीजिए, पर्सनल जो अगर निकालने हैं। लेकिन बात यह है कि दिमाग में रखिए कि आखिर सच्चाई क्या है। सच्चाई तो आज नहीं तो कल स्वीकार तो करनी पड़ेगी ना। वो तो ना आप बदल सकते हैं, ना मैं बदल सकता हूँ, ना ही कोई और बदल सकता है। सच्चाई तो आज नहीं तो कल हमें तो स्वीकार करनी पड़ेगी। तो इसलिए केवल अपना अगर जिसे बोलते हैं उल्लू सीधा करना है, उसके लिए अगर bjp RSS के संपर्क में अगर रहते हैं, it's okay.
उनके पास शासन है, प्रशासन है, ताकत है। अपना कोई काम अगर आपका बनता है वो उनसे निकाल लीजिए, लेकिन दिमाग में इस बात को ज़रूर रखिएगा कि सत्य को कोई ठुकरा नहीं सकता और आपको ही और हमको भी सत्य के मार्ग को ही स्वीकार करना पड़ेगा। हमारे ना मानने से वो सत्य बदलता नहीं है। तो ये बात SC ST OBC के लोगों ने ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। और साथ में मैं उन जो bjp में जो obc के SC ST के लोग हैं, जो पॉलिटिकली भी अलग अलग पदों पर है या सामाजिक रूप से संगठन में अलग अलग पदों पर है, उन लोगों से भी कहना चाहता हूँ कि अपने स्वार्थ के लिए ठीक है उसका उपयोग किया जाए, लेकिन सच्चाई को भी एक नज़रिए से सच्चाई को भी अपने पास ध्यान में रखो, अपने पास इधर दिल में बसा के रखो उसको कि सत्य आखिर क्या है। प्रैक्टिकली bjp के साथ अगर कर रहे हो ठीक है, अपना काम निकल गया छोड़ दो, लेकिन सच्चाई तो रखनी पड़ेगी ना। दिमाग में एक तरफ सच्चाई तो बना के रखनी पड़ेगी और उस सत्य का पता करने के लिए भी रिसर्च करते रहो। ये नहीं कि bjp के नेता ने, RSS के नेता ने समझा दिया, कुछ बता दिया और जाओ फिर बौद्धों का विरोध करो, जाओ मुसलमानों का विरोध करो, ये नहीं। रखो अपने दिमाग में एक तरफ, खोजबीन करते रहो वाकई में सच्चाई क्या है। किसी और के कहने पे केवल चलना वो तो कोई बुद्धिमानी का काम नहीं है ना। खुद भी अपना विचार करना चाहिए, खुद अपना जानकारी हासिल करनी चाहिए और शांतिपूर्वक किसी से चर्चा करो, जानकारी हासिल करो और रखो अपने पास, और फिर bjp में जाके अपना काम सीधा कर लो। भाई मेरे को तो ऐसा ही लगता है, बाकी आपकी मर्जी। बाकी मैंने SC ST OBC को ये बात समझ में आनी चाहिए कि आखिर इस देश में buddhism वर्सेस ब्राह्मण धर्म की लड़ाई शुरू हो गई है और इसमें जो जीत है वो buddhism की ही होगी। चाहे आप कितना भी जो ब्राह्मण है, ब्राह्मण धर्म के लोग हैं, वो कितना भी जोर मार ले, क्योंकि सत्य को तो कोई हटा नहीं सकता ना। हाँ, सत्य की लड़ाई लड़ने वाले लोग होना जरूरी है। अगर सत्य की लड़ाई लड़ने वाले लोग नहीं होंगे तो सत्य हार जाता है। तब लड़ाई लड़ने वाले लोग तो सामने आ रहे हैं, कैसे रोकोगे? दुनिया में पूरा बुद्ध धर्म फैला हुआ है, दुनिया के बुद्धिस्ट लोग इस बात को नहीं सुन रहे, नहीं समझ रहे, ऐसा तो है नहीं। social media है, सोशल मीडिया पे ब्लॉग्स चलते हैं, आपके फेसबुक है, व्हाट्सएप है, यूट्यूब है, कहीं ना कोई, कोई ना कोई इस मुद्दे पर चर्चा जरूर कर रहा होगा अपने अपने एरिया में। दुनिया के बौद्धों को भी पता चल रहा है कि वाकई में ये तो ऐसा ऐसा है।
सरकार को तो पता ही है, सुप्रीम कोर्ट को तो पता ही है, उनके पास में तो सबूत ही रहते हैं, पुरातत्व विभाग को तो 200% पता है। समस्या है तो केवल भारत की आम जनता जो आधी पढ़ी लिखी है, कुछ थोड़ा बहुत पढ़ी लिखी है, और जो अच्छे पढ़े लिखे लोग हैं उन्होंने तो डेफिनेटली इस बात को समझना चाहिए, बल्कि अपने स्तर पर इस बात पे रिसर्च करना चाहिए, जानकारी हासिल करनी चाहिए और उसके बाद में फिर अपना स्वयं का निर्णय लो। तो दूसरों के कहने पर और वो सब बातें करने पर कोई मतलब नहीं है। कल मैं एक चैनल देख रहा था, the scientific Hindu करके, तो वो मंगोलिया जो बुद्ध की अस्थियाँ गई थी, तो वो बता रहा था कि मंगोल जो है हिंदू देश है, और उसकी वीडियो में जब वो फोटो आ रही थी तो उसमें भिक्षु दिख रहे थे। और हिंदू देश है और वहाँ भिक्षु दिख रहे हैं, फिर वो कह रहा है कि ये हिंदू धर्म की शाखा है। तो ऐसी बातों में पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि उनके सिद्धांत अगर आप उठा के देखेंगे तो ब्राह्मण धर्म के सिद्धांत अलग है, बौद्ध धर्म के सिद्धांत अलग है, दोनों सिद्धांतों में जमीन आसमान का अंतर है। केवल किसी ने बोल दिया कि हिंदू धर्म की शाखा है इसलिए मान लो, इसका कोई मतलब तो बनता नहीं है। तो मैं आप सभी SC ST OBC के भाइयों से यही कहना चाहूँगा कि अपने दिमाग पे ज़रूर जोर दीजिए, अपने स्तर पर इसकी रिसर्च करिए, जानकारी हासिल करिए, और जानकारी ऑथेंटिक हासिल करने के बाद आपको फिर जो उचित लगा, जो उचित लगता है उस मार्ग पर चलिए। मैं तो सिर्फ इतना ही कहूँगा कि हमने सच्चाई के मार्ग पर चलना चाहिए, क्योंकि सत्य की ही जीत होती है। अन्यथा बाद में समाज में हमारी इमेज जो है, अगर हम झूठ के साथ हो जाते हैं तो हमारी इमेज समाज में कहीं भी कहीं की नहीं रहती। तो यही संदेश मैं अपने विशेष रूप से OBC के भाइयों को देना चाहता था। सभी साथियों को मेरा नमो बुद्धाय, जय भीम, जय मूलनिवासी।